जय श्री राम। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube channel पर। मैं पंडित आशीष शर्मा। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि शनि देव का राशि परिवर्तन होने वाला है 29 अप्रैल को। 29 अप्रैल से लेकर 12 जुलाई तक शनिदेव कुंभ राशि में रहेंगे, यानी 29 अप्रैल को राशि परिवर्तन होगा। शनिदेव मकर से निकल के पहुंच जाएंगे कुंभ में। 4 जून को शनिदेव वक्री हो जाएंगे और वक्री होकर वापस अपनी यात्रा मकर राशि की तरफ शुरू कर देंगे और 12 जुलाई को फिर से ये ग्रह वापस आ जाएगा। यानी एक ऐसा प्लेनेट जो स्लो चलता है, ढाई पौने तीन वर्ष तक एक राशि में रहता है, इस बार ये ग्रह बहुत जल्दी से राशि परिवर्तन करेंगे, वक्री होंगे और वापस फिर राशि परिवर्तन करके अपनी ही राशि में आएंगे। यानी जहां से चले वहां पर वापस। 75 दिनों के अंदर ऐसा होगा। जब कोई ग्रह इस प्रकार की स्थिति में होता है तो शास्त्र इसको अतिचारी ग्रह कहता है, यानी वो कहता है कि ऐसे ग्रह के ऊपर विश्वास नहीं करना चाहिए। ऐसा ग्रह जब जहां ये बात है कि विश्वास लायक नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो प्लेनेट आपको कुछ देगा नहीं, वो जो काम कर रहा है वो करता रहेगा। लेकिन ऐसे में ऐसे व्यक्ति विशेषों पर भी विश्वास नहीं करना चाहिए जिनसे आपका मन हमेशा डाउटफुल रहता हो। कोई भी ऐसा काम आपको नहीं करना चाहिए जिसमें आपका मन संदेह में हो कि करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्योंकि खास तौर पे ये कॉम्बिनेशन कर्क राशि वालों के लिए ज़्यादा एप्लीकेबल होता है। आपकी कुंडली में चंद्रमा कर्क राशि में बैठा है, आपका बोलता नाम कर्क राशि के आधार पर है, तो यह वीडियो आपके लिए कि 75 दिनों में शनि आपके साथ क्या करेंगे। देखिए, राशि से सप्तम में बैठा हुआ शनि सप्तमे सप्तम में हो तो शश योग होता है, शनि बनाते हैं शश योग। अब ये शनिदेव यहाँ से जाएंगे अष्टम में। पहली बात, राशि से अष्टम में गया हुआ कोई भी ग्रह अपने पूर्ण फलों को देने में सक्षम नहीं होता, क्योंकि आठवां घर अड़चन, रुकावट, परेशानी, बैड न्यूज़, अशुभ समाचार के लिए जाना जाता है। अचानक होने वाली घटना अष्टम भाव से देखी जाती है। अब जैसे ही ये कर्क से अष्टम में शनि चलेंगे, आपको शनि की ढैया का प्रभाव मिलेगा। लेकिन यहाँ पर आपकी शनि की ढैया एक प्रभाव के साथ शुरू होगी, लेकिन जल्दी ही वो वापस परिवर्तन के कारण समाप्ति भी हो जाएगी। यानी थोड़े समय के लिए आप इसको ये माने कि ये शनि की ढैया है, या इसको ये माने कि भैया राशि से अष्टम में शनि गया, क्योंकि शास्त्र पहले शब्द ये कहता है कि राशि में से अष्टम में गया शनि अच्छा नहीं, बाद में इसको ढैया कहने लगे, क्योंकि शास्त्र में साढ़े साती और ढैया नाम के शब्द नहीं है, लघु कल्याणी और दीर्घ कल्याणी के नाम से शब्द हैं। लघु कल्याणी छोटा समय यानी ढैया, दीर्घ कल्याणी यानी साढ़े साती समय, इसको कहते हैं तीन, साढ़े सात साल का समय। अब इसको कलयुग में चेंज कर दिया, बोल दिया कि ये ढैया है या ये साढ़े साती है, क्योंकि इस पे शनि का नाम जुड़ा हुआ है, इसलिए डराने में आसानी होती है। जो कलयुगी कुछ ज्योतिषी हैं वो उसको डराने में आसानी होती है कि आपको शनि की ढैया चल गई। भाई पहले उसको समझ तो लो कि वो आखिर है क्या। Eighth lord in eighth house जब अपनी ही राशि में हो, कुंभ राशि में हो, मूल त्रिकोण में हो, तो अष्टम के प्रबल फल हो जाते हैं। ऐसे में पैतृक संपत्ति से मिलने वाले फायदे, गड़ा हुआ धन, फंसा हुआ धन, रुका हुआ पैसा मिलने की उम्मीद बढ़ जाती है। अचानक से गेन मिलता है, क्योंकि जब ये अष्टम में स्वराशि का बैठेगा तो यहाँ से बैठ के दूसरे घर को देखेगा, दूसरा भाव धन का भाव है। हाँ, ये ग्रह शनि है, ये धीरे धीरे चलते हैं, परिश्रम करा के फल देते हैं। 75 दिनों के लिए प्लेनेट आए हैं, तो ये बस ज़्यादा लाभ की उम्मीद इस ग्रह से नहीं करनी है। बुरा ये आपका करेंगे नहीं। चंद्रमा से जब जब अष्टम में शनि हो या कोई अशुभ ग्रह हो, ये गोचर का नियम है, इसको ध्यान से सुनो कि चंद्रमा से आठवें घर में अगर अशुभ ग्रह का गोचर होता है तो ये आपको मानसिक चिंता देता है। आप अपने आप को सिक्योर फील नहीं करते उस काल में, क्योंकि शनि कर्म कारक है, इसलिए आपको प्रोफेशन के लिए चिंताएं हो जाती हैं। जब शनि यहाँ से बैठ के तीसरी दृष्टि दशम भाव पे देगा तो क्या होगी, कार्य क्षेत्र के लिए चिंता हो जाएगी। लेकिन वो चिंता ज़्यादा समय की नहीं है, आप घबराए नहीं, क्योंकि वो ग्रह अपनी राशि का है और अपनी मूल त्रिकोण का है। ग्रह को समझने में ज़्यादा भलाई है, समझने से पहले उसके लिए आतुर हो जाओ कि शनि की ढैया आ गई, अब तो गए, अब तो हो गए परेशान, अब तो बर्बाद कर दिया। लोगों के कमेंट सुन सुन के लिखे हैं, मुझे हंसी आती है कि उनको पता तो कुछ है नहीं। उन्होंने साढ़े सात ये ढैया और गोचर को ही अपनी सारी कुंडली मान लिया। कोई ज्योतिषी ये नहीं कहने को तैयार है कि भैया गोचर का फल सिर्फ 30% होता है, बाकी दशाकार का फल होता है। हमारे पास सभी की कुंडली नहीं होती, इसलिए हम गोचर लगाते हैं। तो भैया यहाँ समझो कि ये प्लेनेट राशि से यहाँ जाएगा, तो ऐसे सब 75 दिन के समय में कोशिश ये करें कोई भी न्यू बिगिनिंग ना करें, कोई नई शुरुआत ना करें, कोई नया इन्वेस्टमेंट ना करें, कोई नया पैसा खर्च ना करें, कुछ भी नया काम ना करें। जो जीवन चल रहा है उसको सुचारू रूप से ऐसे ही चलाते रहो।
जब ये 4 जून को वक्री होकर वापस अपनी यात्रा यहाँ के लिए आएगी, तो कभी-कभी कहा आपने यहाँ पर शनि थे, आप अपना कोई काम कर रहे हैं, उस काम के अंदर लगातार मेहनत कर रहे हैं, लेकिन वो ग्रह राशि परिवर्तन कर गया और अष्टम में चला गया, तो क्या हुआ, कुछ समय के लिए आपका काम स्लो पड़ गया, आपके काम बंद हो गए, आपके काम रुकावट आ गई, लेकिन फिर से आएगा। लेकिन अष्टम में जब ग्रह 4 जून को वक्री होता है, तो मैंने बहुत बार ऐसा देखा है कि कुछ ऐसी बीमारी शरीर में जो पहले थी, जो रुक गई या ख़त्म हो गई, वो फिर से आ गई सामने, फिर से उसने आपको परेशान करा ढाई पौने तीन महीने, लेकिन फिर बाद में जाके वो ठीक हो गई। तो यहाँ ग्रह को बैठने से ज़्यादा समझने की ज़रूरत है कि वो शनि है, वो क्या करते हैं। पहली बात, अपनी राशि में गया हुआ कोई ग्रह नुकसान नहीं करता। हाँ, वो उस भाव के फल जरूर लेता है, वो अपने स्वभाव के फल जरूर लेता है। शनि का स्वभाव क्या है और अष्टम के जो कारकत्व हैं वो क्या है, वो मिलजुल के ही तो फल देंगे। अगर आप एक बुरे इंसान हैं और एक बुरे भाव में जाके बैठे हैं तो आप कौन सी अच्छाई कर लोगे? आप एक भी अच्छा काम नहीं कर पाओगे। मन से भी चाहोगे तो भी नहीं कर पाओगे। जी मैं सबका भला चाह रहा हूँ लेकिन भला कर नहीं पाता, मेरे साथ चीट हो जाती है, मुझे लोग बाग धोखा दे देते हैं, मुझे लोग बाग परेशान करते हैं। भाई तुम्हारा प्लेनेट ही ऐसी जगह है, तुम्हारे सितारे गर्दिश में चल रहे हैं, इसलिए शांत रहो, शनिदेव की उपासना करो, सूर्यास्त के बाद शनिदेव का बीज मंत्र जपो, काले या नीले कपड़े के ऊपर बैठकर हनुमान चालीसा, बजरंग बाण या सुंदरकांड का पाठ करो, उनसे आपको लाभ मिलेगा। घबराने से या परेशान होने से आपको लाभ नहीं मिलेगा। तो कोशिश यहाँ यही की गई है कि 75 दिन कैसे हैं, यहाँ पे लेकर यहाँ जाना, वक्री होना, वापस आना, उसको समझेंगे तो फ़ायदा मिलेगा, समझेंगे नहीं, वीडियो छोड़ देंगे, स्किप करके देखेंगे, फिर बाद में कमेंट करते रहेंगे ऐसे हो गया और वैसे हो गया। तो चलिए, एक समझाने का मेरा एक बार फिर से प्रयास रहा आपको कि कर्क राशि से अष्टम में शनि आते हैं तो क्या करेंगे, शनि का ये परिवर्तन आपके लिए कैसा रहने वाला है। फिर से नए विषय के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा मैं, तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। जय श्री राम।